दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
दोस्त, इस जून मंथ में सिर्फ आज और कल यही बचे हैं। अब देखना इसमें यह है कि इसमें कुछ हिस्ट्री क्रिएट हो पाता है या फिर डेट आगे बढ़ता है। सबकी निगाहें इसी पे टिके हुए हैं क्योंकि सीईओ मिस्टर एस ने इस मंथ में बहुत कुछ होने की बातें कहे हैं। बस लोग उसी के इंतजार कर रहे हैं। ऐसे तो अगर देखा जाए तो अधिकांश founding members गरीबी से ही जूझ रहे हैं, फिर भी पूरे विश्वास और भरोसे के साथ वे Onpassive के आने का इंतजार करते आ रहे हैं। मतलब इससे सफलता मिलने का इंतजार कर रहे हैं। उनके हिम्मत और साहस के दाद देने पड़ेंगे जो कठिनाई भरे जीवन जीने के बावजूद भी यही चाह रहे हैं कि भले Onpassive थोड़े देर से आए, बट जब भी आए दुरुस्त होके आए। ऐसे तो जिंदगी जैसे तैसे कटना है वो कट ही रहा है, लेकिन एक बार जब Onpassive से सक्सेस का शुभारंभ हो जाए तो फिर जिंदगी में कभी भी पीछे मुड़ के ना देखना पड़े। हमें फाइनेंशियल फ्रीडम भी मिले एंड हमारे सपने भी पूरे हों। इंतजार करने से या धैर्य रखने से कभी भी कोई founding members पीछे नहीं हटा है, ना ही कभी पैनिक ही हुआ है। पैनिक तो तब होता है, निराश या मायूस तो तब होता है जब कंपनी की तरफ से कुछ होने का समय दे दिया जाए और उस समय पे ना हो। किसी भी founding members को बस इसी बात का टेंशन है। अब कुछ लोग इस तरह के founding members को निगेटिव सोच वाला समझने लगते हैं, जबकि उन्हें सोचना चाहिए अगर वह निगेटिव सोच का इंसान होता तो ना ही फाउंडर पोजीशन लिया होता Onpassive का, ना ही इतना अधिक दिन वह इंतजार ही किया होता। अगर गलती से फाउंडरशिप ले भी लिया होता तो कब के यहां से रिफंड लेके निकल गया होता। बट वो कहीं से भी निगेटिव नहीं है, क्योंकि उसने Onpassive से बड़ी बड़ी उम्मीदें लगा लिए हैं, बड़े बड़े सपने सजो लिए हैं, अपना फ्यूचर, अपनी जिंदगी, अपनी धड़कन, अपनी जान, सब कुछ मान लिया है Onpassive को ही। उसे अब लगता है अगर ये नहीं तो फिर जिंदगी में कुछ भी नहीं, इससे दूर होने के बारे में तो वह सोच भी नहीं सकता। इसलिए मैं यह कदापि नहीं मान सकता कि Onpassive को लेकर कोई भी founding members निगेटिव है। हाँ, उसके अंदर इस बात का डर जरूर है कि अगर Onpassive हमारे उम्मीदों पे खरे नहीं उतरा तब क्या होगा। इस तरह के डर भी नहीं होते उसके अंदर अगर कुछ होने का कोई यहाँ फिक्स डेट, फिक्स मंथ नहीं मिला होता। किसी चीज के होने का कोई डेट मुकर्रर हो जाए और वह उस डेट पे नहीं हो, और ऐसा कई बार हो गया है, तो जाहिर सी बात है जिसने यहाँ अपना पूर्ण समर्पण कर दिया हो उसके अंदर डर तो पैदा होगा ही, वह पैनिक होगा ही। बात यहाँ किसी के भी आठ नौ हजार रुपयों का नहीं है, बात है उनके उम्मीदों का, उनके सपनों का। बस डर उन्हें इसी बात का है कि कहीं उनके उम्मीद और सपने टूट न जाए, और किसी के सपने टूटना उसके दिल के धड़कन के बंद होने के जैसा होता है। वह जिंदा रहते हुए भी टूट जाता है, मर जाता है अंदर से। जितने अधिक आज के डेट में मायूस या निराश नजर आ रहे हैं founding members, इतना निराश वे कभी नहीं रहे हैं, जबकि पहले भी ऐसे डेट मिल चुके हैं। 20 नवंबर 2022 तक सब कुछ हो जाएगा या दिसंबर लास्ट 2022 तक सब कुछ हो जाएगा। यह एक तरह से डेट ही तो होता है। फिर भी लोगों को लगा भाई टेक्निकल चीजें हैं, थोड़े इधर उधर समय लग सकता है, बट अगर बार बार हर बार कुछ ऐसा ही होने लगे तो कोई भी सोच में पड़ जाएगा कि आखिर ये हो क्या रहा है। अगर इस मोमेंट में कोई निराश हो रहा है या मायूस हो रहा है तो उसे कहीं से भी निगेटिव नहीं कहा जा सकता। अगर जून महीने में जो कुछ भी होने का अनाउंसमेंट हुए थे, अगर वे सब के सब हो गए होते तो फिर 100 परसेंट गारंटी है कि कोई भी फाउंडिंग मेंबर्स कभी निराश या मायूस नहीं होता। वे तब तक इंतजार करते जब तक ऑन पैसिव आ नहीं जाता। अब इस परिस्थिति में कोई फाउंडिंग मेंबर्स किसी लीडर से कोई क्वेश्चन पूछता है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों अभी तक कुछ भी नहीं हुआ जबकि सब कुछ होने का घोषणा कर दिया गया था। इस तरह के क्वेश्चन सुन के लीडर्स उन्हें निगेटिव मानने लगते हैं। मैं वैसे लीडर्स से यह पूछना चाहता हूं, क्या उनके क्वेश्चन गलत हैं? वो भी अपने जगह पे सही हैं। आप उन्हें प्यार से रिप्लाई दें, उन्हें और धैर्य रखने का साहस दें, हिम्मत दें, उन्हें मोटिवेट करें। हालांकि सच्चाई तो यह है कि अधिकांश लीडर्स भी वैसे हैं जिन्हें खुद ही नहीं पता कि ऑन पैसिव में क्या हो रहा है, क्या चल रहा है। बस वे भी औरों की तरह चलते चले जा रहे हैं। कभी कभी निराश या मायूस तो ये भी होते हैं, बट उसे किसी के सामने जाहिर होने देना नहीं चाहते, अंदर ही अंदर समझ लेते हैं। इसलिए दोस्त, आपका किसी लीडर से भी कुछ पूछना बेकार है, उन्हें खुद नहीं पता कि कब क्या होने वाला है, तो वे आपको क्या बता पाएंगे। हाँ, टेक्निकल चीजें कुछ जानना हो तो जरूर पूछ सकते हैं, बट पेड प्रोडक्ट लॉन्च होने से रिलेटेड या पैकेज बाई करने या एप्पल्स आने से रिलेटेड क्वेश्चन उनसे नहीं करना ही बेहतर होगा, क्योंकि मेरे समझ से या मिस्टर एस को छोड़ के किसी को कुछ भी नहीं पता। अगर पता होता तो 24 जून के मेगा इवेंट के रिगार्डिंग इंटरनेशनल लीडर्स कभी नहीं कहे होते कि यह वर्ल्ड कप से भी बड़ा होगा, ऑस्कर अवार्ड से भी बड़ा होगा। या तो वे जानबूझकर इसे गलत तरीके से प्रमोट किए या फिर उन्हें वर्ल्ड कप या ऑस्कर अवार्ड के विशालता के बारे में नहीं पता। खैर छोड़िए इन सब बातों को, बट ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि जैसा आप होने को कहें वैसा ना हो पाए तो इससे कोई भी निराश हो सकता है। अगर किसी को आपने बोल दिया है कि मैं कल आपको एक हजार रुपये दूंगा, क्योंकि उससे सख्त जरूरत है हजार रुपयों की, और जब कल उसे रुपये देने का वक्त आया तो आपने उसके हाथ में सिर्फ सौ रुपये पकड़ा दिए, बोले व्यवस्था नहीं हो पाया, इसी से काम चलाओ, तो जाहिर सी बात है वह निराश होगा। वहीं अगर आपने किसी को हजार रुपये देने का प्रोमिस किया और देने के समय उसे दस हजार रुपये दे दिए तो उसे लगेगा मुझे दुनिया की तमाम खुशियां मिल गई। जो कहिए उससे आगे बढ़ के करिए, तब मजा है कमिटमेंट करने का। इसे भी लेकर कुछ लीडर्स का कहना है कि मिस्टर एस ने कभी नहीं बोला मेगा इवेंट को लेकर कि यह वर्ल्ड कप या ऑस्कर अवार्ड से बड़ा होगा। बिल्कुल सही बात है दोस्त, ये बात मिस्टर एस ने नहीं बोले हैं। ये शब्द वैसे लीडर्स के हैं जो किसी भी वेबिनार में एस के साथ होते हैं, और जब किसी इंटरनेशनल लीडर्स के ये बात आप मान लेंगे कि वित्तीय सुनामी आने वाले हैं अकाउंट में, तो फिर world cup and Oscar award को क्यों नहीं मानेंगे। यह बिल्कुल सही बात है कि ऑन पैसिव में जो कुछ भी हो रहा है वो हमारे सक्सेस के लिए ही हो रहा है। जैसे किसी यूट्यूबर या लीडर्स पे अंकुश लगाया जाता है कि गलत तरीके से चीज़ों को प्रमोट ना करें या हाइप क्रिएट ना करें, ये अंकुश इंटरनेशनल लीडर्स पे भी होना चाहिए एंड मैनेजमेंट पर भी होना चाहिए। दो न्यूक्लियर बम गिरने के बारे में किसी लीडर्स ने या यूट्यूबर ने तो नहीं कहे थे, ये शब्द सीईओ मिस्टर एस के हैं। ये कभी के गिरने वाले थे और फाउंडिंग मेंबर्स आज तक इनके धमाके सुनने का इंतजार कर रहे हैं। ये किसी धमाके का इंतजार ही नहीं करते। अगर परमाणु बम गिरने के अपडेट नहीं मिले होते, हर तरफ से किसी फाउंडिंग मेंबर्स को ही दोषी करार देना, उन्हें निगेटिव मान लेना, उन्हें गलत ठहराना मुनासिब नहीं है। वो बेचारा क्या जानता है यहाँ कब क्या होने वाला है।
उसे तो जैसे भी बताया जाता है वह उसे ही मान लेता है, विश्वास कर लेता है। वह निराश या मायूस तब होता है जब उस बताए हुए समय सीमा के अंदर भी कुछ हो नहीं पाता है। अभी भी मैसेज मिल रहे हैं कि धड़कने बढ़ने वाले हैं हमारे। ढिलन जी के कहने के अनुसार उन्हें कुछ जरूरी मैसेज सेंड किए हैं मिस्टर एस ने, जिसमें मिस्टर एस ने कहे हैं कि हम मंजिल के काफी करीब आ गए हैं, घड़ी के सुइयां टिक टिक कर रहे हैं, समय जल्दी जल्दी निकल रहा है और हम सफलता के करीब आते जा रहे हैं। बहुत जल्दी इंटरनेट वर्ल्ड में धमाल मचने वाला है। अब इस तरह के मैसेज देखकर कोई भी एक्साइटेड होगा, किसी को भी खुशी होगी। भाई यही सब होने का तो हम इंतजार भी कर रहे हैं, लेकिन ये घड़ी आखिर कब तक टिक टिक करेगा इसका कोई एग्जैक्ट समय नहीं है। अभी मिस्टर एस को मैसेज करना चाहिए था इस जून मंथ में किए गए कमिटमेंट के रिगार्डिंग, क्योंकि इंतजार तो अभी उसी के कर रहे हैं सभी। हालांकि आज और कल अभी बचे हैं इस मंथ में, होने को इसमें भी बहुत कुछ हो सकता है, बट सारे एक्टिविटीज को देखते हुए यही लग रहा है कि O connect के कमर्शियली लॉन्च होने में अभी भी वक्त कुछ लग सकता है, क्योंकि जब तक पेड प्रोडक्ट कमर्शियली लॉन्च होगा नहीं, उसके सेल्स परचेज शुरू होंगे नहीं, और जब तक किसी पेड प्रोडक्ट के सेल परचेज शुरू नहीं होगा तो एफिलिएट कमीशन बनेगा कहां से। अगर कोई चमत्कार हो जाता है तब तो बहुत बड़ी खुशी की बात होगी, बट सारे एक्टिविटीज को देखते हुए यही लग रहा है कि O connect के कमर्शियली लॉन्च होने में अभी वक्त लग सकता है, क्योंकि जब तक पेड प्रोडक्ट कमर्शियली लॉन्च होगा नहीं, उसके सेल परचेज शुरू होंगे नहीं, और जब तक किसी प्रोडक्ट के सेल परचेज शुरू नहीं होगा तो एफिलिएट कमीशन बनेगा कहां से। अगर कोई चमत्कार हो जाता है तब तो बहुत बड़ी खुशी की बात होगी, बट मेरे समझ से अगर O connect कमर्शियली लॉन्च होने के लिए 100% तैयार होता तो एक दिन भी देर नहीं करते मिस्टर एस इसे लॉन्च करने में। कुछ न कुछ प्रॉब्लम तो जरूर है जिससे अभी भी O connect को मार्केट लेवल पे आने से रोका जा रहा है। मैं तमाम international leaders and CEO mister S से यह रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि Onpassive को धरातल पे आने में चाहे और दो महीने समय लगे, चार महीने लगे, छह महीने लगे या इससे भी अधिक लगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है किसी को। सारे founding members आपके साथ थे, साथ हैं और साथ रहेंगे, ये कहीं यहां से नहीं जाने वाले। बस उन्होंने जो भी इससे उम्मीदें लगाए हैं, जो भी सपने सजोए हैं, वो सब कैसे भी करके पूरे होना चाहिए। समय चाहे जो भी लगे, सभी धैर्य रख लेंगे, सभी इंतजार कर लेंगे। बट कोई फाइनल डेट इन सब के रिगार्डिंग दे दिया जाता तो सभी इत्मीनान के साथ धैर्य रख लेते, इंतजार कर लेते, चाहे वह दो चार छह महीने बाद का ही डेट क्यों ना हो। मैदान में कोई गोल पोस्ट ही ना हो तो वहां खेलने का कोई मकसद नहीं रह जाता। किसी स्टूडेंट के सामने उसके एग्जाम के एक फिक्स डेट होते हैं, वह जी जान लगा के तैयारी करता है क्योंकि उस निर्धारित डेट पे उससे एग्जाम देने होते हैं। हम अपने घर परिवार में किसी के शादी ब्याह को लेकर एक डेट निर्धारित करते हैं, पास में पर्याप्त पैसे हैं नहीं हैं, कर्ज लेकर उधारी लेकर भी कुछ भी करके उस निर्धारित डेट पे बैंड बाजा बजता ही है। अगर किसी स्टूडेंट से ये कह दिया जाए कि तुम अपना तैयारी करते रहो, जब तैयारी हो जाए तब एग्जाम दे देना, ऐसा नहीं होता है। हर चीज के होने का कोई ना कोई समय सीमा अवश्य होता है। अगर किसी स्टूडेंट से ऐसा कह दिया जाए कि जब तैयारी कर लेना एग्जाम दे देना, वह कभी भी जी जान लगा के तैयारी नहीं करेगा क्योंकि उसके सामने कोई निर्धारित डेट ही नहीं है। मैं इस वीडियो के माध्यम से सीईओ मिस्टर एस से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपको यह हंड्रेड परसेंट लगता हो कि अगस्त लास्ट 2023 तक सब कुछ हो जाएगा तो आप दिसंबर 2023 का तारीख दे दीजिए। अगर इससे पहले हो जाता है तो वह बहुत बड़ा सरप्राइज होगा founding members के लिए, और अगर उस लास्ट डेट तक होता है तब भी कोई नाउमीद, निराश या मायूस नहीं होगा, क्योंकि उसे पता होगा दिसंबर 2023 के पहले कुछ भी नहीं होने वाला। जून मंथ में सब कुछ होने का अनाउंसमेंट हुआ था, तब कोई इंतजार कर रहा है सब कुछ होने का, वरना कोई डेट नहीं मिला होता तो वह इंतजार ही क्यों करता। मुझे उम्मीद है आप founding members की भावनाओं को समझेंगे और उसका सम्मान करेंगे। जैसे इंडिया में क्रिकेट वर्ल्ड कप अक्टूबर से शुरू हो रहा है, जिसमें हमारे ONPASSIVE के भी प्लानिंग है मार्केटिंग एंड एडवर्टीजमेंट करने की। किस डेट को किस स्टेडियम में किस कंट्री को किस देश के साथ खेलना है, सब कुछ तय हो चुका है। सभी अपनी तैयारी में लग गए हैं। बस आपसे आग्रह है एक फाइनल डेट दे दीजिए, भले छह महीने बाद का ही दीजिए। यह सभी को पता है कि जिस भी चीजों का बड़े लेवल पे निर्माण होता है उसमें समय लगता है। आप जो कुछ भी कर रहे हैं हम founding members के लिए ही कर रहे हैं, हमारे ही सक्सेस के लिए कर रहे हैं। आप जब का भी समय देंगे कोई भी इंतजार कर लेगा, बट जो समय दे दें उस समय पे वह हंड्रेड परसेंट होना चाहिए। दोस्त, मेरे रिक्वेस्ट करने का मतलब ये नहीं कि अभी बहुत समय लगेगा ONPASSIVE को आने में। अगर सब कुछ रेडी हो तो मिस्टर एस एक से दो हफ्ते के अंदर भी बहुत बड़ा चमत्कार कर सकते हैं, बहुत बड़ा सरप्राइज हमें दे सकते हैं। हमें किसी भी हाल में पैनिक नहीं होना है। हम यहाँ दस पांच हजार महीने के कमाने नहीं आए हैं दोस्त, हम यहाँ फाइनेंशियल फ्रीडम के लिए आए हैं, सभी सपने पूरे करने के लिए आए हैं, एक लग्जरी लाइफ जी सके उसके लिए आए हैं। तो इतने बड़े अचीवमेंट के लिए धैर्य भी रखना होगा, इंतजार भी करना होगा।
उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।